नमस्कार दोस्तों, अमर हिमाचली शख्सियत के अंतर्गत आज हम इसके दूसरे संस्करण के साथ आपके सामने प्रस्तुत हो रहे हैं। तो आज अमर हिमाचली शख्सियत के दूसरे भाग में हम जिस व्यक्तित्व के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं वो हैं जस्टिस मेहरचंद महाजन। तो कहानी शुरू होती है कांगड़ा के एक छोटे से गांव टीका नगरोटा से, जहां पर 23 दिसंबर अठारह सौ नवासी को महाजन परिवार में जन्म होता है एक छोटे से बच्चे का। और ये बच्चा श्री बाबू बृजलाल के संयुक्त परिवार में जन्म लेता है और छज्जू शाह जी इनके जो है वो ग्रैंडफादर होते हैं। इनके दादाजी का नाम है छज्जू शाह। अब ये जो जॉइंट फैमिली है इसमें बड़े ही ज़्यादा मेंबर्स थे। अब जो इनके पिताजी श्री बाबू बृजलाल जी थे उनका एस्ट्रोलॉजी में बड़ा ही गहन विश्वास था और जैसे ही बच्चे का जन्म हुआ तो उन्होंने जो था वो एस्ट्रोलॉजर से इसके बारे में पूछा कि बच्चा कैसा है, बड़ा होकर क्या करेगा, इसमें क्या-क्या गुण है। तो एस्ट्रोलॉजी, एस्ट्रोलॉजर ने जैसे ही एस्ट्रोलॉजी की सहायता से उसके बारे में जानने की कोशिश की तो उसने बड़ा ही हैरानी भरा जवाब जो था वो श्री बाबू बृजलाल जी को दिया कि ये बच्चा जो है वो आपके लिए अमांगलिक है, मनहूस है, और अगर और आपको जो है वो इस बच्चे को 12 साल तक अपने, अपने से दूर रखना पड़ेगा, मतलब कि 12 साल तक आप इस बच्चे का चेहरा नहीं देख सकते और अगर आपने इसका चेहरा देखने की कोशिश की तो इसके परिणाम जो हैं वो बड़े ही घातक होंगे। तो ये जो था वो श्री बाबू बृजलाल जी के लिए किसी सदमे से कम नहीं था कि अभी जो बच्चा उनके परिवार में आया है वो बच्चा जो है वो उनके लिए शुभ नहीं है। तो अब करें क्या ना करें। अब क्योंकि उनका ज्योतिषी में बड़ा ही गहन विश्वास था तो अल्टीमेटली उन्होंने क्या किया कि जो अपना बच्चा था उसको एक राजपूत फैमिली के हवाले कर दिया और फिर इस बच्चे के भरण पोषण की जिम्मेदारी आ गई एक राजपूत फैमिली के माया और रोगटू के ऊपर, जिनके अपने बच्चे गोपालू के पास कोई भी बेटा नहीं था। तो अब ये लोग जो थे वो जस्टिस मेहरचंद महाजन जी का भरण पोषण करने लगे।
अब जो बाबू बृजलाल थे वो कहीं ना कहीं बड़े ही व्यथित थे ये जानकर कि उनका बच्चा जो है वो उनके लिए शुभ नहीं है। क्यों शुभ नहीं है? तो उनके दिमाग में जो था बड़े ही प्रश्न उठ रहे थे। तो उन्होंने इसका क्या किया, उन्होंने इसके लिए एक बहुत ही हाईली लर्नड लर्नड जो एस्ट्रोलॉजर्स थे उनकी एक कॉन्फ्रेंस बुलाई और उन्होंने अपने बच्चे के भविष्य के बारे में उनसे जानने की कोशिश की कि आप सब लोग कोशिश करें और ये बताने बताएं कि जो मेरा बच्चा है वो भविष्य में क्या करेगा और उसका भविष्य जो है वो किस तरह का रहेगा। अब ये जो एस्ट्रोलॉजर्स थे उन्होंने गहन चिंतन और गहन अध्ययन के बाद जो निर्वासित बच्चा था उसके भविष्य के बारे में जो थी भविष्यवाणी की कि ये बच्चा जो है वो बड़ा ही भाग्यशाली है और आगे चलकर ये एक न्यायाधीश या मंत्री बनेगा। तो अब देखो, जिस बच्चे को अशुभ बोला गया था, अब दोबारा जब गहन चिंतन करवाया गया तो उसी बच्चे को अब भविष्य के एक न्यायाधीश और मंत्री के रूप में देखा जाने लगा। और पिता बाबू बृजलाल भी उसे सात वर्ष की आयु में ही वापस अपने घर ले आए। अब घर वापसी के बाद जो था वो जस्टिस मेहरचंद महाजन जी की जो प्रारंभिक शिक्षा जी शिक्षा जो थी वो नूरपुर में शुरू करवा दी गई। फिर इसके बाद जब वो 12 साल के हुए तो धर्मशाला के आर्य स्कूल में उनको दाखिला दे दिया गया। इसके बाद वो पालमपुर में गए, जहाँ पर डिस्ट्रिक्ट बोर्ड हाई स्कूल में उन्होंने अध्ययन किया और मैट्रिक मैट्रिक जो थी वो उन्होंने सेंट्रल मॉडल स्कूल लाहौर से की, जहाँ पर वो 1905 में गए थे। इसके बाद उन्होंने हिस्ट्री ऑनर्स में ग्रेजुएशन की और ये ग्रेजुएशन जो थी इनकी वो गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से थी, जो कि उन्होंने 1910 में की। इसके बाद उन्होंने 1912 में एलएलबी जो थी वो लॉ कॉलेज लाहौर से की। ये तो था उनका कुछ एक हाइलाइट्स की उनकी शिक्षा दीक्षा जो थी वो कहाँ पे हुई। अब इसके बाद जो था उन, उनकी मैरिज कर दी गई और जो उनके उनकी मैरिज जो थी वो केसरी देवी जो कि नंदलाल जी की बेटी थी उनसे कर दी गई। और ये शाहपुर कंडी जो कि डिस्ट्रिक्ट गुरदासपुर में पड़ता है वहाँ के निवासी थे।
दया कृष्ण इन इन, इनका पहला बेटा था, जिनका जन्म जो था वो 1913 में हुआ। अब जो इनकी पहली पत्नी थी केसरी देवी, उनका दुर्भाग्यवश 1921 में निधन हो गया। तो इसके बाद उन्होंने 1922 में दोबारा फिर से शादी की। अब पहली जो पत्नी थी उनसे इनके चार बच्चे थे। अब इनकी प्रोफेशनल लाइफ के बारे में अगर हम जानने की कोशिश करें तो इनकी प्रोफेशनल लाइफ जो थी उसने कई करवटें देखी और अंत में जाकर ये बड़े ही उच्च पद पर आसीन हुए। तो सबसे पहले जो शुरुआती साल थे, जब इन्होंने एलएलबी की 1912 में लॉ कॉलेज लाहौर से, तो उसके बाद इन्होंने गुरदासपुर और लाहौर कोर्ट्स में प्रैक्टिस करना शुरू की। और फिर 1943 में इनको जो था वो लाहौर हाई कोर्ट में एक न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया। विभाजन के बाद इनको ईस्ट पंजाब हाई कोर्ट में नियुक्त किया गया और उसी दौरान इनको कश्मीर का प्राइम मिनिस्टर भी नियुक्त किया गया। इसके साथ वो थोड़े समय के लिए जो थे वो बीकानेर में कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइज़र मतलब संवैधानिक सलाहकार भी रहे। अब 19 अक्टूबर 1948 में इनको फेडरल कोर्ट में नियुक्त किया गया। तो दोस्तों, मैं फेडरल कोर्ट के बारे में आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में फेडरल कोर्ट का प्रोविज़न किया गया था और ये जो फेडरल कोर्ट था वो 1937 में अस्तित्व में आया था। ये फेडरल कोर्ट जो था वो सुप्रीम नहीं था, मतलब कि आप इसके डिसीजन के विरुद्ध में विरोध में लंदन के प्रिवी काउंसिल में अपील कर सकते थे। और इस फेडरल कोर्ट के पहले न्यायाधीश जो थे वो मॉरिस गवायर थे और अंतिम जो थे वो हरिलाल जी कानिया जी जो थे वो फेडरल कोर्ट के अंतिम न्यायाधीश के रूप में रहे थे। तो इसी फेडरल कोर्ट में इनको भी 1948 में नियुक्त किया गया था। अब जैसे ही भारत स्वतंत्र हुआ तो फेडरल कोर्ट की जगह 28 जनवरी 1950 को जो था वो सुप्रीम कोर्ट अस्तित्व में आया। और ये हिमाचल वासियों के लिए एक बड़े ही गर्व की बात थी कि जस्टिस मेहर चंद महाजन उस सुप्रीम कोर्ट में हिमाचल सॉरी जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया है उसमें तीसरे न्यायाधीश के रूप में, तीसरे मुख्य न्यायाधीश के रूप में 4 जनवरी उन्नीस सौ चौवन से 23 दिसंबर उन्नीस सौ चौवन तक रहे। ये जो मैटर है वो सच में हर हिमाचल वासी के लिए एक गर्व का मैटर है। तो ये था एक ये, ये थी एक और कड़ी जिसमें हमने जो था वो अमर हिमाचली शख्सियत के बारे में जाना और ये शख्सियत जो थी वो थी जस्टिस मेहरचंद महाजन के रूप में। अब जस्टिस मेहरचंद महाजन जी के जीवन काल से जुड़ी हम बहुत सी घटनाओं के बारे में जान सकते हैं। वो कैसे जान सकते हैं? वो जान सकते हैं हम इनकी ऑटोबायोग्राफी से, जिसका नाम है LookingBack. इस ऑटोबायोग्राफी के माध्यम से हम उनके जीवन से जुड़े हर एक पहलू के बारे में अध्ययन कर सकते हैं और जानकारी जुटा सकते हैं। अब जो इंडिया पोस्ट है उसने 31 दिसंबर 2017 को इनके ऊपर एक पोस्टेज स्टैंप भी, कमेमोरेटिव पोस्टेज स्टैंप भी रिलीज़ की थी। तो ये भी हमारे लिए एक बड़ा ही गर्व का क्षण था और इनका जो निधन था वो 1967 में हुआ। तो दोस्तों ये था अमर हिमाचली शख्सियत के अंतर्गत दूसरा भाग, जिसमें हमने जाना एक और अमर हिमाचली शख्सियत के बारे में जिसका, जिनका नाम था जस्टिस मेहरचंद महाजन। होप कि आपको ये दूसरा भाग भी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और Simply Study Station को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। Thanks for listening.